हमारे एक दर्शक ने हमसे सवाल पूछा है कि उनकी फैक्ट्री अच्छी नहीं चल रही है, वो एक सिक यूनिट बन गई है। तो अक्षय, क्या ऐसे में कोई बैंक उनकी सहायता कर सकता है?
बिल्कुल अर्चना, और इसी सवाल के जवाब के लिए हमने हमारे स्टूडियो में बुलाया मशहूर इन्वेस्टमेंट बैंकर K K Gupta जी को।
Sir welcome to Magic Hour.
Thank you.
Sir पिछली बार हमने बात की थी लोन्स के ऊपर, लोन्स मिलना कितना मुश्किल है या उसके लिए कैसी तैयारी की जानी चाहिए। इस बार मैं जानना चाहूँगा कि एक और बड़ी कॉमन समस्या है जो बैंक्स के सामने आती है, वो है Sick Units की। तो सबसे पहले ये सिक यूनिट क्या है?
देखिए, जब बैंक ने एक टर्म लोन दिया या वर्किंग कैपिटल दिया तो उसकी रिपेमेंट के बार कस्टमर को जो पार्टी होती है उसको डिफ़िकल्टी हो जाती है किसी फैक्टर से, उसकी रिपेमेंट वो नहीं कर पाता।
जी।
ऐसे वर्किंग कैपिटल में स्टॉक होते हैं, उसके स्टॉक बिक नहीं पाते।
बिल्कुल।
जब बिकते हैं तो उधार जो दे देता है वो वापस नहीं आ पाता, तो फाइनेंशियल टाइटनेस हो जाती है।
जी।
फाइनेंशियल टाइटनेस होने से उसका इफेक्ट कहाँ करेगा, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी करेगा।
जी।
प्रॉफिट उसके ज़ीरो हो जाते हैं या कम हो जाते हैं। उसके बाद सिक्योरिटी कहाँ से उसने पेजेस पे करना है, सैलरी पे करना है, जो उसके फिक्स एक्सपेंसेस हैं वो देना है, बिजली की है वो भी पे करना है उसको।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उस कहाँ ज़्यादा होता है, रेवेन्यू कम होता है, तो डायरेक्ट इफेक्ट उसका उसकी कैपिटल पर पड़ता है।
मतलब कुल मिला के एक्सपेंसेस ज़्यादा हो जाते हैं, रेवेन्यू ख़त्म।
जैसे कैपिटल उसकी कम होना स्टार्ट हो जाती है, तो टाइटनेस फाइनेंशियल होने से उसको सिक यूनिट हो जाता है।
जी, क्या इसमें मतलब लोन आपकी रीपेमेंट की जो इंस्टॉलमेंट्स हैं उसमें डिफ़ॉल्ट हो जाते हैं, तो उस उस कितने कितने पेमेंट्स ना करने के बाद बैंक सिक यूनिट घोषित करता है?
ऐसा नहीं है कुछ भी, लेकिन जैसे बैंक का एनपीए नॉर्म्स है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को बोलता है बैंक कि तीन महीने तक यदि उसने इंटरेस्ट पे नहीं किया तो वो एनपीए अकाउंट हो जाता है।
जी।
एनपीए के सिक यूनिट एनपीए में डिफरेंस है। डिफरेंस ये है, जब उसकी नेटवर्थ, नेटवर्थ का मतलब उसकी कैपिटल उसके 50% तक एरोड हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, तो इंडस्ट्री को वो सिकनेस करते हैं। यदि बैंक आपने देखे भी ये इंडस्ट्री सिकनेस क्यों हुई है, तो bank is the first guy who can understand भी ये अकाउंट मेरा ख़राब हो रहा है, तो बैंक को उसी टाइम उस पर प्रिकॉशन लेना चाहिए ताकि उसकी सिकनेस को कैसे दूर किया जाए, पार्टी की डिफ़िकल्टी क्या है, रीज़न क्या है उसका, वो पार्टी से डिस्कस करके फाइंड आउट करने चाहिए।
तो सर मैं अगर जिस्ट में जानना चाहूँ तो किस तरह से एक कंपनी अपने आप को इस सिक होने से उबार सकती है या बचा सकती है?
सबसे पहले तो बैंक को सेटिस्फाई करना पड़ेगा इंडस्ट्री सिक क्यों हुआ, उसका रीज़न क्या था।
सेकंड है उसको कैसे दूर किया जा सकता है। यदि सपोज करो आपकी मार्केटिंग नहीं थी या आपका रॉ मटेरियल कॉस्ट बढ़ गया था, तो आगे में यदि बैंक फंड का आपको करता है वो डिफ़िकल्टी दोबारा नहीं आएंगी। आपने पैसा डाइवर्ट कर दिया, फिक्स एसेट्स में लगा दिया, तो आगे से भी आप नहीं लगाएंगे, ऐसा बैंक को इंश्योरेंस देना पड़ेगा। सेकंड इशू होता है उसकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट, तो उसको अपने फाइनेंशियल बैंक को देने पड़ेंगे भी मेरा ये प्रोजेक्शन है, ये मैं ऐसे अचीव करूँगा, ऐसे बैंक को लोन रिपे करूँगा। ये सब चीज़ें बैंक के पास जाएंगे तो बैंक बेहल में को-, कोई बैंक नहीं चाहेगा कि हमारा कोई अकाउंट जो है वो सिक चला जाए या उनका नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बन जाए। हर बैंक हेल्प करने को तैयार है और रिजर्व बैंक की गाइडलाइन ही बहुत बहुत क्लियर है।
गुप्ता जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका स्टूडियो में आने के लिए और हमसे बात करने के लिए। आ, मुझे उम्मीद है आपके दिए हुए टिप्स हमारे दर्शकों के लिए बहुत यूज़फुल होंगे। Thank you, thank you.
Thank, thank you, thank you very much.